इस वीडियो में हम बात करेंगे Rrc group d के लिए सामान्य विज्ञान, और ये इस सीरीज का है पार्ट नंबर दो। पहला पार्ट हम पहले अपलोड कर चुके थे, I hope आपने देख लिया होगा। नहीं देखा है डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, क्लिक करके देख सकते हैं। तो चलिए करते हैं शुरू। सबसे पहला प्रश्न है, कच्चे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए किस गैस का प्रयोग किया जाता है? तो ये किया जाता है एथिलीन का, यानी कच्चे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए एथिलीन। एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ऑप्शन में आपको एसिटिलीन भी दिया जाएगा, लेकिन एसिटिलीन से फलों को पकाने पर जो है प्रिवेंशन ऑफ फूड एडल्ट्रेशन अधिनियम 1955 की जो धारा है चौवालीस ए, इसके तहत प्रतिबंध लगाया गया है क्योंकि ये नुकसानदेह होती थी, इसलिए अब एसिटिलीन की जगह एथिलीन का प्रयोग इसमें किया जाता है। किस गैस को मार्श गैस भी कहते हैं? तो ये कहते हैं मीथेन को, और इसका जो रासायनिक सूत्र होता है सी एच फोर होता है। नेक्स्ट है, भोपाल गैस त्रासदी के लिए उत्तरदायी गैस है, तो मिथाइल आइसोसाइनेट। कौन सी है? Methyl isocyanate. Next है, वायु प्रदूषण को मॉनिटर कौन करता है? तो ये लाइकेन, यानी वायु प्रदूषण का जो प्रभाव है इन पर डायरेक्टली देखने को मिलता है लाइकेन्स पर। नेक्स्ट है, ओजोन में होता है, यानी जो ओजोन परत होती है, ओजोन गैस कह सकते हैं आप, उसमें क्या होता है? तो उसमें सिर्फ ऑक्सीजन होता है, क्योंकि इसका रासायनिक सूत्र जो होता है ओ थ्री होता है ओजोन का। नेक्स्ट है, उत्प्रेरक वह पदार्थ होते हैं जो, यानी यूँ कह सकते हैं कि उत्प्रेरक क्या होते हैं, तो उत्प्रेरक जो अभिक्रिया की दर को परिवर्तित करे। देखिए आपको ध्यान रखना है, उत्प्रेरक क्या होते हैं, जो अभिक्रिया की दर, दर क्या होता है, सपोज कीजिए एक आग जल आग जलती है, तो अगर गीली लकड़ी होती है तो आग उसमें स्लो स्लो जलती है, लेकिन हम वहाँ पर पेट्रोल डाल देते हैं तो आग का जलना जो है बढ़ जाता है। तो क्या होता है, उससे वेग परिवर्तित होता है, आग जो है तेज़ी से जलती है। तो उत्प्रेरक वो पदार्थ होते हैं जो अभिक्रिया के वेग को परिवर्तित करते हैं, मतलब घटा भी सकते हैं और बढ़ा भी सकते हैं। घटाने वाले होते हैं ऋणात्मक उत्प्रेरक और बढ़ाने वाले होते हैं धनात्मक उत्प्रेरक। नेक्स्ट है, बंद कमरे में कोयला जलने पर कौन सी गैस घुटन और मृत्यु का कारण बनती है? तो कार्बन मोनोऑक्साइड, यानी सीओ, कार्बन मोनोऑक्साइड। नेक्स्ट है, शराब पीकर गाड़ी चलाने वाले ड्राइवरों की जांच करने के लिए पुलिस द्वारा प्रयुक्त श्वसन विश्लेषक किस रासायनिक आधार पर कार्य करता है? तो ये करता है रेडॉक्स अभिक्रिया के आधार पर। रेडॉक्स अभिक्रिया क्या होती है? जिसमें अपचयन और उपचयन दोनों रिएक्शंस एक साथ होती हैं। नेक्स्ट है, दहन किस प्रकार की प्रक्रिया है? तो यह है रासायनिक प्रक्रिया, यानी दहन क्या है? जलना। किस प्रकार का प्रक्रिया में? एक रासायनिक प्रक्रिया है। सिगरेट के धुएं का मुख्य प्रदूषक क्या होता है? सिगरेट के धुएं का तो ये होता है कार्बन मोनोऑक्साइड और निकोटीन, यानी तंबाकू में निकोटीन पाया जाता है और कार्बन मोनोऑक्साइड क्या होता है इसके जलने से। नेक्स्ट है, ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए मुख्यतः जिम्मेदार वायुमंडलीय गैस कौन सी है? तो यह है कार्बन डाइऑक्साइड, यानी सी ओ टू।
नेक्स्ट प्रश्न है, कौन सी वायुमंडलीय गैस परावैगनी किरणों को अवशोषित कर लेती है? तो कौन सी करती है? ओजोन। मैंने बताया है ओजोन क्या होता है? ओ थ्री। तो ये क्या कर लेती है? वायुमंडलीय जो ये गैस है परावैगनी किरणों को अवशोषित कर लेती है और उन हानिकारक किरणों से हमारी रक्षा करती है। नेक्स्ट है, कोशिका के किस भाग में भोजन को ऊर्जा में परिवर्तन होता है? यानी कोशिका के किस भाग में जो भोजन का है ऊर्जा में परिवर्तन होता है, तो होता है माइटोकॉन्ड्रिया में। नेक्स्ट है, सभी अम्लों में अनिवार्य रूप से पाए जाने वाला पदार्थ है। सभी अम्लों में क्या पाया जाता है? हाइड्रोजन अनिवार्य रूप से पाया जाता है। नेक्स्ट है, आग लगने तथा फैलने की सबसे कम संभावना किस वस्त्र से होती है? तो होती है सूती वस्त्र से। यानी आग लगने और फैलने की सबसे कम संभावना सूती वस्त्र से। नेक्स्ट है, लोहे का प्रचुर स्रोत क्या है? सबसे प्रचुर तो ये होती है हरी पत्तेदार सब्जियां, इनमें जो है आयरन प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। मानव शरीर में जब इनकी कमी होती है तो डॉक्टर्स हरी सब्जियों का सेवन ज़्यादा बताते हैं। नेक्स्ट है, मानव जाति के लिए ओजोन परत क्यों महत्वपूर्ण है? तो ओजोन परत क्या करती है? परावैगनी किरणों से रक्षा करती है, हमने पहले ही बताया है। और सूत्र क्या होता है इसका? ओ थ्री होता है। इसका जो घटक होता है वो क्या होता है? सिर्फ ऑक्सीजन होता है। नेक्स्ट है, सिनेवार या हिंगुल किसका अयस्क है? तो यह है पारे का। यानी पारे का अयस्क क्या होता है? सिनेवार होता है या हिंगुल, और काफ़ी ज़्यादा ये पूछा भी जाता है। नेक्स्ट है, लाल रक्त कणिकाओं जो कणिकाएं हैं ये कहाँ बनते हैं? तो अस्थि मज्जा में। इन्हें क्या कहते हैं? R V C, red blood corpuscles. और इनका जो जीवन काल होता है वो 120 दिन होता है। नेक्स्ट है, किस वैज्ञानिक को आनुवांशिकी का पिता कहा जाता है? तो ये कहा जाता है ग्रेगर जॉन मेंडल को। ग्रेगर जॉन मेंडल को आनुवांशिकी का पिता कहा जाता है। नेक्स्ट है, बच्चों का लिंग निर्धारण किससे होता है? तो होता है पिता के गुणसूत्रों से। आपको ध्यान रखना है ये चीज़। और किस तरह से होता है पूरा प्रॉपर वीडियो मैंने बनाया हुआ है इसका, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक डाल दूंगा उसका, आप जाकर वहां पर चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं। नेक्स्ट है, मनुष्यों में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? तो ये होती है छियालीस। कितनी होती है? फोर्टी सिक्स, यानी कि तेईस जोड़े। गुर्दा किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो ये करता है अपोहन यानी कि डायलिसिस पर। गुर्दा अपोहन के सिद्धांत पर कार्य करता है। नेक्स्ट है, पेडोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो ये किया जाता है भूमि का अध्ययन, यानी पेडोलॉजी में भूमि का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट है, मलेरिया के उपचार की दवा किस वृक्ष से प्राप्त होती है? तो होती है सिनकोना के वृक्ष से। नेक्स्ट है, अफीम किससे प्राप्त होता है? तो ये होता है सूखे लेटेक्स से। अफीम किससे प्राप्त किया जाता है? सूखे लेटेक्स से इसको प्राप्त किया जाता है। नेक्स्ट है, मानव रक्त में ऑक्सीजन का परिवहन होता है, तो ये आरबीसी के द्वारा होता है। किसके द्वारा? RBC, red blood corpuscles. Next है, आवोगाद्रो संख्या का मान होता है, तो ये होता है six point zero two two into ten to की पावर ट्वेंटी थ्री, यानी छः पॉइंट जीरो दो दो गुणा दस की पावर तेईस ये आवोगाद्रो संख्या होती है। नेक्स्ट है, एल्युमिनियम का प्रमुख अयस्क क्या है? तो यह है वोक्साइड। एल्युमिनियम का सबसे जो प्रमुख अयस्क क्या होता है? वोक्साइड होता है। नेक्स्ट है, कार बैटरी में किसका प्रयोग किया जाता है? तो होता है सल्फ्यूरिक अम्ल का, यानी कि H two S O four का। कार बैट कार बैटरी में H two S O four का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, बिजली के बल्ब का फिलामेंट किसका बना होता है? ये होता है टंगस्टन का। बिजली के और बल्ब का जो फिलामेंट होता है किससे बना होता है? टंगस्टन से। नेक्स्ट है, द्रव्यमान का एसआई मात्रक क्या होता है? तो ये होता है किलोग्राम यानी कि केजी, द्रव्यमान का एसआई मात्रक। नेक्स्ट है, दूध की शुद्धता किससे मापी जाती है? तो ये मापी जाती है लैक्टोमीटर से, दूध की शुद्धता लैक्टोमीटर। नेक्स्ट है, बायोगैस का मुख्य घटक क्या होता है? तो ये होता है मीथेन, बायोगैस का मुख्य घटक मीथेन। नेक्स्ट है, माइक्रोफोन का आविष्कार किसने किया था? ये क्या था? ग्राहम बेल ने। माइक्रोफोन का आविष्कार ग्राहम बेल। नेक्स्ट है, मधुमेह रोग किसकी कमी से होता है? तो ये होता है इंसुलिन की कमी से। मधुमेह रोग इंसुलिन की कमी से होता है। नेक्स्ट है, स्कर्वी रोग होता है विटामिन सी की कमी से। स्कर्वी रोग किसकी कमी से होता है? विटामिन सी की कमी से। नेक्स्ट है, किसी अंतरिक्ष यात्री को प्रकाश कैसा दिखाई देता है? तो ये दिखाई देता है काला। यानी किसी भी अंतरिक्ष यात्री को जो आकाश दिखाई देता है कैसा दिखाई देता है? काला। और इसका रीज़न क्या होता है? क्योंकि अंतरिक्ष में क्या होता है, प्रकाश का प्रकीर्णन नहीं होता है। क्योंकि यहाँ पर जो हमें पृथ्वी से, पृथ्वी की सतह से हमें जो आकाश नीला दिखाई देता है वो प्रकीर्णन के कारण ही दिखाई देता है। नेक्स्ट है, रक्तदाब किसके द्वारा मापा जाता है? तो ये मापा जाता है सिर्फ मैनोमीटर के द्वारा। नेक्स्ट है, रेडियन किसकी इकाई है? तो ये होती है कोण की। और ठोस कोण की जो इकाई होती है वो होती है स्टेरेडियन, यानी रेडियन किसकी इकाई होती है? कोण की। नेक्स्ट है, खून की कमी को क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है एनीमिया, यानी खून की कमी को एनीमिया कहा जाता है। नेक्स्ट है, भारी पानी शब्द किसका सूचक होता है? ये होता है ड्यूटेरियम ऑक्साइड का, भारी पानी शब्द। और इसका जो सूत्र होता है वो होता है D two O, deuterium oxide. Next है, पेसमेकर का संबंध किससे है? तो यह है हृदय से। पेसमेकर का संबंध हृदय से होता है। नेक्स्ट है, पृथ्वी पर किसी व्यक्ति का वजन 600 न्यूटन है तो चांद पर उसका वजन कितना होगा? तो आपको ध्यान रखना है ये कितना होगा, 60 न्यूटन। इसका रीजन क्या होता है? क्योंकि चंद्रमा का जो गुरुत्वाकर्षण होता है वो पृथ्वी का एक बटे छः होता है, यानी किसी भी जो पिंड का कह सकते हैं वेट होता है चंद्रमा पर एक बटा छः कम हो जाता है, क्योंकि जो वेट होता है डब्लू बराबर उसका फॉर्मूला होता है एम जी, एम होता है द्रव्यमान, कहीं चेंज नहीं होता, और ये जो जी होता है गुरुत्वाकर्षण त्वरण, इसका जो मान होता है वो चंद्रमा पर पृथ्वी की तुलना में एक बटे छः कम होता है, जबकि पृथ्वी पर इसकी वैल्यू नाइन पॉइंट एट होती है।
नेक्स्ट है, पानी का अधिकतम घनत्व किस ताप पर होता है? तो चार डिग्री सेल्सियस पर। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है छः सौ नहीं सिर्फ साठ न्यूटन है। तो पानी का जो अधिकतम घनत्व होता है वो किस ताप पर होता है? चार डिग्री सेल्सियस पर। नेक्स्ट है, प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है? तो यह है दूरी का, यानी प्रकाश वर्ष दूरी का मात्रक है। अस्थियों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है ऑस्टियोलॉजी। अस्थियों का अध्ययन ऑस्टियोलॉजी। नेक्स्ट है, क्षेत्रफल कैसी राशि है? तो यह एक अदिश राशि, क्षेत्रफल अदिश राशि होता है। नेक्स्ट है, मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी कौन सी होती है? तो ये होती है फीमर, और ये कहाँ पर पाई जाती है? जांघ में पाई जाती है। और अगर बात आती है सबसे छोटी की तो वो होती है स्टेपीज, और वो कहाँ पर पाई जाती है? कान में पाई जाती है। ये जांघ में और वो कान में। तो यहाँ पर हमने आज के फिफ्टी क्विज कंप्लीट किए हैं। आई होप वीडियो पसंद आई हो। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।